प्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? अच्छे हो ना? क्या कर रहे हो आप? पढ़ाई कर रहे हो ना? अच्छे से पढ़ाई करना बच्चों, ठीक है? और अच्छे से खाना खाना। पढ़ाई के साथ साथ हमें हेल्दी खाना खाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वही हमारे दिमाग को अच्छे से रखती है ना बच्चों? तो हमें अच्छे से खाना खाना चाहिए, इसलिए आप अच्छे से खाना खा के फिर पढ़ाई करो, तो दिमाग हमारा एकदम फ्रेश रहेगा और हमारा मन पढ़ाई में बहुत तेज लगेगा। लेकिन आज हम क्या करेंगे? पहले पहले व्यायाम करेंगे। क्या करेंगे बच्चों? व्यायाम, क्योंकि हम रोज की तरह पहले व्यायाम करेंगे और फिर पढ़ाई करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आज का हमारा व्यायाम है हमारे सिर का, क्योंकि जब हम बहुत मन लगा के पढ़ाई करते हैं या कुछ काम करते हैं दिमाग वाला, तो हमारे सिर में बहुत तेज़ दर्द होता है, और जब दर्द होता है तो हमारा पढ़ाई में मन भी नहीं लगता है, है ना बच्चों? तो हमें हमारे सिर को एकदम ठंडा रखना, इसलिए पहले हम सिर का व्यायाम करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आप भी मेरे साथ करोगे? आप तो बहुत अच्छे बच्चे हो, हमेशा पहले करते हो ना। चलो हम लोग करेंगे। क्या करना है हमको? सीधे बैठ जाना है। बैठने के बाद ये हाथ को ऐसे सिर में रखना है, ऐसे ये अंगूठा को यहाँ पे रखना है। ये रखने के बाद हल्के हाथों से यहाँ पे हमें दबाना है, ऐसे ऐसे दबाना है। ठीक है बच्चों, ऐसे ऐसे हमें पाँच मिनट तक करना है ये। ठीक है बच्चों, और आँख बंद कर लेना और लंबी लंबी साँसें लेना है। फिर बैठ जाना है, आंखें खोल देनी है। इसके बाद आराम से ऐसे लंबी साँसें लेनी है, इससे हमें बहुत अच्छा लगता है। ठीक है बच्चों, इसके बाद हमें क्या करना है, ये दो उंगली लेना है, इनको हमें बीचों बीच मत्थे में रखना है ऐसे, और ये दो फ्री रखना है। फिर ये नाक को, बाईं तरफ की नाक को हमें दबाना है और दाईं ओर से सांस ऊपर खींचना है ऐसे, और फिर दाईं ओर की नाक दबाना है और बाईं ओर से छोड़ना है।
फिर बाईं ओर की नाक दबाना है और दाईं ओर से छोड़ना है। ये हमको दो से तीन मिनट तक करना है और ये आप रोज करोगे, ठीक है बच्चों, सुबह में भी और शाम में भी। चलिए अब हम क्या करेंगे, पढ़ाई करेंगे। चलिए फिर, चलिए बच्चे शुरू करें हम पढ़ाई करना। वेरी गुड। चलिए पहले हम किताब निकालेंगे। हमारी किताब का नाम है हिंदी मेरा पहला कदम। हिंदी मेरा पहला कदम। ठीक है बच्चों, आपने किताब निकाला। इसके बाद हमें क्या करना है, हमारा पृष्ठ नंबर, हिंदी का किताब का पृष्ठ नंबर आपसे रोज पूछते हैं, इसलिए पृष्ठ नंबर है फोर सिक्स फोर्टी सिक्स और हिंदी में बोलेंगे छियालीस, छियालीस, फोर सिक्स छियालीस, चार छः छियालीस। ठीक है बच्चों, चार छः छियालीस, फोर सिक्स फोर्टी सिक्स आपने निकाला बच्चों। इसके बाद आज का हमारा व्यंजन है व्यंजन ध, व्यंजन ध, व्यंजन ध। ठीक है बच्चों, चलिए पहले हम व्यंजन ध के चित्र देखेंगे और उनके शब्द। शब्द जानते हो ना, हमें चित्र का शब्द बोलना है आपको। ठीक है बच्चों, चलिए बताइए हमारी किताब में पहला चित्र कौन सा बना है। ऊपर देखो बच्चों, कौन सा चित्र बना है, ये आपने देखा है, क्या है बताइए बच्चों, क्या है ये? इसको बोलते हैं हम धनुष। क्या बोलते हैं बच्चों? धनुष। धनुष आपने देखा होगा, रामायण देखी है ना, रामायण में भगवान राम धनुष लिए रहते हैं। इनका ये औजार होता है, मतलब धनुष से हम तीर से मारते हैं किसी को भी। आप पहले के ज़माने में जब भगवान राम होते थे, है ना बच्चों, तो इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, धनुष। चलिए बच्चों, हम धनुष को पांच बार बोलेंगे। ध से धनुष, ध से धनुष, ध से धनुष, ध से धनुष, ध से धनुष। ठीक है बच्चों, अब आप दूसरा चित्र देखोगे। देखिए क्या है ये, बताइए बच्चों, कौन सा चित्र है हमारा दूसरा? चलिए हम बताते हैं। पैसा पता है ना आपको? पैसा, नोट, रुपए, आपको पता है?
और सोना, सोने की जो कान में पहनते हैं, रहते हैं ना, सोने के सिक्के भी होते हैं, उसको हम धन बोलते हैं। जो आपके पास पैसा रुपया होता है उसको हम धन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? धन। तो ध से धन, पांच बार बोलेंगे हम। ध से धन, ध से धन, ध से धन, ध से धन, ध से धन। ठीक है बच्चों, अब आप अपनी किताब में नीचे की तरफ देखोगे बच्चों, क्या लिखा है? व्यंजन ध और व्यंजन न। व्यंजन ध, व्यंजन न, दोनों को मिलाकर क्या बनेगा? धन। हमने ऊपर पढ़ा ना, पैसा रुपया जो देखा आपने, धन, तो ये नीचे ध व्यंजन और व्यंजन न मिला के बनेगा धन। क्या बनेगा? धन। ठीक है बच्चों, चलिए हम व्यंजन ध के और चित्र देखेंगे और शब्द बोलेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए बच्चों शुरू करें हम। चलिए शुरू करते हैं। आप देखिए चित्र क्या है बच्चों, ये ध्यान से देखिए बच्चों, हाँ आराम से देखो और सोचकर मिस को बताओ। ठीक है, चलिए आज आप बताओगे और मिस आपको फिर बताएगी। ठीक है, चलिए हम बताते हैं आपको क्या है। ये है बच्चों ध से धान। धान पता है बच्चों क्या होता है? आपको पता है धान? धान से ही चावल बनता है, जो आप खाते हो दाल चावल, है ना बच्चों? अच्छा लगता है ना आपको दाल चावल? ये धान से ही बनता है बच्चों, चावल धान से। ठीक है, क्योंकि जब हम पहले धान बोते हैं खेतों में, फिर वहाँ से लाकर चक्की से इसको चावल करते हैं, चक्की से चक्की में ले जाकर चावल को अलग करते हैं और इनका जो ऊपर का धान लगा रहता है उसको हटा देते हैं। तो बच्चों ध से क्या होता है बच्चों? धान। ध से धान। चलिए हम ध से धान को पांच बार बोलेंगे। ध से धान, ध से धान, ध से धान, ध से धान, ध से धान। ठीक है बच्चों, चलिए अभी हम दूसरा चित्र देखेंगे। बताइए बच्चों ये क्या है? ये तो सबको पता है ना, क्योंकि हम कुछ भी खाते हैं गिरा देते हैं, तो गिराने का जो लगता है ना हमारे शर्ट में, कपड़ों में कुछ भी लगता है, उसको हम क्या बोलते हैं? धब्बा। क्या बोलते हैं बच्चों? धब्बा। हम कुछ खाते हैं तो गिरा लेते हैं, या फिर इंक गिर जाती है, है ना बच्चों? इंक मतलब स्याही जो पेन में रहती है, है ना बच्चों? तो ये धब्बा लग जाता है। ध से धब्बा को हम पाँच बार बोलेंगे। ध से धब्बा, ध से धब्बा, ध से धब्बा, ध से धब्बा, ध से धब्बा। अभी हम तीसरा चित्र देखेंगे, ठीक है बच्चों? बताइए बच्चों क्या है ये? पता है आपको क्या है? जब बहुत तेज हवाएँ चलती हैं ना, बहुत तेज हवाएँ चलती हैं, जिसको हम तूफान भी बोलते हैं, है ना बच्चों? उस उस हवाओं के साथ जो गंदा सा धूल उड़ के आता है, है ना बच्चों, उसको धूल बोलते हैं। जो मिट्टी मिट्टी की तरह होता है ना, उसको हम धूल बोलते हैं। तभी जब हवाएँ चलें बहुत तेज तो हमें खिड़की दरवाजे बंद कर देना चाहिए, क्योंकि धूल से प्रदूषण आता है। प्रदूषण आने से बहुत सारी बीमारियाँ आती हैं, जैसे जुकाम, खांसी, ये सब आता है ना। इसके लिए हमें अपने दरवाजे, खिड़की या फिर अगर हम बाहर हैं तो नाक को बंद कर लेना चाहिए, रुमाल से बाँध लेना चाहिए, है ना बच्चों? इससे हमें बीमारियाँ नहीं आएँगी। चलिए हम ध से धूल को पाँच बार बोलेंगे। ध से धूल, ध से धूल, ध से धूल, ध से धूल, ध से धूल। चलिए बच्चों अभी हम चौथा चित्र देखते हैं। क्या है बच्चों ये? ये तो सबको पता है ना, ये धूप है। जो सूर्य की रोशनी सुबह सुबह पड़ती है ना, उससे हमें क्या मिलता है बच्चों? Vitamin D. क्या मिलता है? Vitamin D. Vitamin D लेना हमें बहुत ज़रूरी होता है, है ना बच्चों? बहुत अच्छे, आप तो लेते हो ना सुबह उठ के विटामिन डी। सुबह की रोशनी से सूर्य की किरणें जो होती हैं उससे बहुत फ़ायदे होते हैं बच्चों। तो सुबह की धूप लेना बहुत ज़रूरी है, आप भी लेना, ठीक है बच्चों? चलिए ध से धूप को हम पाँच बार बोलेंगे। ध से धूप, ध से धूप, ध से धूप, ध से धूप, ध से धूप। चलिए अभी हम पांचवा चित्र देखेंगे। बताइए बच्चों क्या है ये? ये तो सबको पता होगा क्योंकि ये सब्जी में पड़ता है, दाल में पड़ता है, हम बनाते हैं ना, दाल में पड़ता है, है ना? क्या होता है ये?
धनिया पत्ता ना, इसको हम धनिया पत्ता बोलते हैं, है ना। धनिया डालने से बहुत अच्छा सुगंध आता है, सब्जी में डाल दें, दाल में डाल देते हैं, या फिर हम और कोई सब्जी बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, जैसे दाल चा, चावल में भी डाल सकते हो, ऊपर ऐसे डाल दें, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये सुगंधित होता है ना बच्चों। चलिए ध से धनिया को हम पांच बार बोलेंगे। ध से धनिया, ध से धनिया, ध से धनिया, ध से धनिया, ध से धनिया। ठीक है बच्चों, आपने देखा चित्र सारे। अभी आप घर पे पांच पांच बार सबके नाम पढ़ना, ठीक है बच्चों, आपको आएगा जल्दी से, ठीक है। चलिए अब हम आपको एक छोटी सी कविता सुनाएंगे धा व्यंजन की, ठीक है बच्चों। चलिए आपको एक छोटी सी कविता सुनाते हैं। तो बच्चों शुरू करें हम हमारी पोयम, ठीक है बच्चों। चलिए पहले हमें क्या करना है, क-, कविता का शीर्षक, कविता का शीर्षक व्यंजन ध, व्यंजन ध, ठीक है बच्चों। चलिए हम पोयम गाएंगे, आप भी हमारे साथ गाओ, ठीक है बच्चों। ध से धनुष कितना बड़ा, ध से धनुष कितना बड़ा, राम जी को तोड़ना पड़ा, राम जी को तोड़ना पड़ा, तब उनको सीता जी मिली, तब उनको सीता जी मिली, अयोध्या में खुशियाँ खिली, अयोध्या में खुशियाँ खिली। पता है बच्चों, जब राम जी ने धनुष को तोड़ा था ना बच्चों, तभी सीता जी के साथ उनका विवाह हुआ था, ठीक है बच्चों। तभी अयोध्या में खुशियाँ हुई थी, क्योंकि ये शर्त थी कि अगर धनुष को तोड़ोगे आप, कोई भी तोड़ेगा तो उनके साथ सीता जी की शादी होगी, है ना बच्चों। इसलिए राम जी ने सीता जी को, सीता जी के साथ शादी करने के लिए धनुष को तोड़ा, फिर उनके साथ शादी हो गई। हम दो बातें बोलते हैं, शादी और विवाह, है ना बच्चों। चलिए हम एक बार और गाएंगे। ध से धनुष कितना बड़ा, ध से धनुष कितना बड़ा, राम जी को तोड़ना पड़ा, राम जी को तोड़ना पड़ा, तब उनको सीता जी मिली, तब उनको सीता जी मिली, अयोध्या में खुशियाँ खिली, अयोध्या में खुशियाँ खिली। कैसी लगी आपको कविता बच्चों? अच्छी थी ना?
बहुत अच्छी। चलिए, अब हम ध व्यंजन कैसे लिखेंगे उसके बारे में बताएँगे। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, हम व्यंजन ध कैसे लिखेंगे आपको बताते हैं। आप भी हमारे साथ शुरू करेंगे व्यंजन ध लिखना। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करें। पहले हमें क्या करना है, एक छोटा सा गोल बना के नीचे की तरफ आने के बाद यहीं से हम ऊपर की तरफ जाके फिर नीचे आएंगे, फिर एक ऊपर आड़ी रेखा खींचेंगे। ठीक है बच्चों, कैसे? छोटा सा गोल बनाया, फिर अंदर की तरफ, फिर यहाँ से ऊपर की तरफ, फिर नीचे की तरफ, फिर एक आड़ी रेखा। ठीक है बच्चों, एक बार और लिखेंगे हम। एक छोटा सा गोल बनाना है, फिर नीचे की तरफ, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर आड़ी रेखा। ठीक है बच्चों, छोटा सा गोल बनाया, फिर अंदर, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर एक आड़ी रेखा। आप भी घर में लिखना शुरू करेंगे। धन्यवाद।